गाइड अड्डा यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको truecaller ka alternative बताने वाला हूं। Truecaller आपके सारे डेटा को अपने सर्वर में अपलोड कर लेता है और जब सर्च करते हैं तो अपने सर्वर में ढूंढता है, इसके बाद आपको दिखाता है। लेकिन आज हम truecaller के अल्टरनेटिव के बारे में जानने वाले हैं जिसे गूगल ने लॉन्च किया है। ये गूगल के द्वारा बनाया गया है, तो आप इस पर भरोसा कर सकते हैं, इस पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं।
पहले आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे लिंक डाला हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने गूगल प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन नहीं दिखेगा तो आपको नीचे स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करना है नीचे। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे ज्वाइन का, आप इसको ज्वाइन कर लेंगे। ज्वाइन करने के बाद आप कुछ थोड़ी देर बाद आप आएंगे तो यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा, आप यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे।
गूगल प्ले स्टोर से download करने के बाद इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपका गूगल बाई फ़ोन यहाँ से ओपन होगा। इसके बाद यहाँ से आप सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप चेंज पे क्लिक कर देंगे। चेंज पे क्लिक करने के बाद आपका गूगल बाई फ़ोन यहाँ से ओपन हो जाएगा। कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से अपने कॉन्टैक्ट को, जितने भी कॉन्टैक्ट को आपने फेवरेट लिस्ट में डाला है, आप यहाँ से देख सकते हैं। आपने किसी को कॉल किया है, किसी से कॉल रिसीव किया है, आपके पास मिस कॉल आया है, तो आप यहाँ से रिसेंट में आप देख सकते हैं। इसके बाद अपने पूरी कॉन्टैक्ट लिस्ट को आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद आप थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से कॉल हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आपको display display options, calling accounts, block number, आपको कॉलर आईडी एंड स्पैम्स, आपको ढेर सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। कॉलर आईडी एंड स्पैम में आपको जाने के बाद आपको यहाँ से कॉलर आईडी, आपके पास अगर कोई कॉल करेगा तो आपको कॉलर आईडी में शो होगा, अगर आपके पास अगर स्पैम कॉल आएगा तो वो स्पैम में शो होगा। तो आपको यहाँ से ढेर सारे आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ से आप यहाँ से डिस्प्ले ऑप्शन में जाने के बाद आप यहाँ से शॉर्ट बाय फर्स्ट नेम कर सकते हैं, नेम फॉर्मेट यहाँ पे आप यहाँ से कर सकते हैं, आप डार्क थीम में यूज़ कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से आप फ़ोन बाय गूगल को आप truecaller के अल्टरनेटिव्स पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको यहाँ से इसको यहाँ से फ़ोन को यहाँ पे आप आसानी से इसको डिफ़ॉल्ट यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ से इसको हटा करके आप यहाँ से इसको आसानी से यहाँ पे इसको रख के इस आप इस एप्लीकेशंस को आप डिफ़ॉल्ट में यूज़ कर सकते हैं। ये अब गूगल के द्वारा बनाया गया एप्लीकेशन है, तो इस पर आप भरोसा कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप हमसे कमेंट्स में सवाल पूछ सकते हैं।